नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं अपना सिटी नियूज मैं मोनिका भारती आई नजर डालते हैं दिन बर की कुछास ख़़ों का बिधायक ने कोविड निस का टीका लगवा का लोगों को किया प्रेडित माप प्राउंड में 43 केंद्रों में हुए छूटे हुए स्वास्तिकर्मियों का टीका करण 16 जन्वरी को जो स्वास्तिकर्म चारी हुए थे प्रतिरच्छित उन्हें लगी सेकेंड डोज सियम योगी ने ओनलाइन अभ्योदय योजना का किया सुभारम MJPRU में अभ्यार्तियों ने कारिकर्म में किया प्रतिभाग मुख्यमंत्री योगी अधितिना द्वारा IAS, PCS, NDA, JEE, NEED इत्यादी प्रतियोग्यातमक परिच्छाओं की तयारी हेतु अव्योदय योजना का सुभारम ओनलाइन माध्यम से किया गया इस कारिकर्म का प्रसारण विस्विध्यालय के MBA Hall में टूबे कॉम्निकेशन के माध्यम से लगवग 306 चात्राओं के समक्ष हुआ इसके अतिरिक्त विस्विध्यालय प्रडांगन के 10 स्मार्ट क्लासरूम में उपस्तिती अन्य लगवग 606 चात्राओं ने इस कारिकर्म में प्रतिभाग किया विस्विध्यालय के Electronics and Instruments, Electronics and Communication, Computer Science and IT Mechanical Engineer, Electronic Engineer, Chemical Engineer, Animal Science, Plant Science, MBA इत्यादी विभागों के समार्ट क्लासरूम में इस्तिमाल किया गया इस महत्वकांची योजना का सुभारम मुख्यमंत्री ने किया एबम यूबाद 46 चात्राओं को इसकी उपयोगिता के बारे में विस्तार से बताया इस दोरान चात्र चात्राओं ने उनसे संबाद किया तथा उन्होंने उनके प्रशनों के जबाब भी दिये मुख्यमंत्री जी के उद्बोधन एबम योजना का सुभारम के पश्चात दूसरे सत्र में बरेली डिवीजन के कमिशनर रनवीर प्रशाद एबम जिलाधिकारी नितेश कुमार ने भी इस अभ्यूदै योजना के बारे में चात्र चात्राओं को संचिप्त रूप से मुझना के महतता के साथ साथ विशैगत ज्यान प्रदान कर उत्साह वर्धन किया इस प्रोग्राम के विश्व विध्याला इस्तर पर संचालित करने में नामित अधिकारी प्रफेसर बिनै रिशिवाल प्रफेसर एंड के पांडे कुल सचीब महोदै डॉक्टर सिरी मती उप कुल सचीब सिरी आनंद कुमार मौर्या का विशेश सहयोग रहा। पूरे कारिकरम के दोरान छेतरी उच्च सिक्छा अधिकारी राजेस प्रकास योगेस पांडे पिछडा बर्ग कल्यान अधिकारी डॉक्टर कौशल कुमार मौजूद रहे। पर, अफ्रीका में जेल हो गई जब मनोजुकुमार ने साच पेस किया अफ्रीका सरकार ने वाइजत्ध बरी किया यह सारी घटना मनोजुकुमार ने केंद्र मंत्री संतोस गंवार को बताई तो उन्हों ने पीएमों हा में अग्रह करके उनको बरेली बुलबा लिया और उनकी पूर्ण मदद की जिस पर मनोज कुमार द्वारा आज इंद्रिमंत्री संतोस द्वारे का सम्मान किया गया उनका मानना है कि ऐसी मदद सिर्प पिता ही कर सकता है मनोज वत्वानी हूँ और पश्चिम अफ्रिका वेस्ट अफ्रिका से लाइवेरिया देश से आया हुआ हूँ और मूलता मैं बरेली का ही निवासी हूँ सिंदु नगर में मैं रहता हूँ आज का बुलाने का मकसद ये था कि हम वहां पे रह रह रहे तीन हजार भारतिये वहां पे हम लोग रह रह रहे हैं उस देश में और मैं खुद वहां के सोसाइटी का जनरल मैनेजर हूँ और वहां पे जो भारत सरकार की तरह से अपॉइंटेट के हुआ एक हॉर्णरी कॉंसलेट जनरल था उपजीत सिंग सस्देवा वो भी भारत का ही निवासी था और वो भारतिये लोगों को बहुत प्रताडित कर रहा था माने उनकी तरक्की पे बाधग बना हुआ पूरी तरीके से और कई ऐसे अपने पदगा दुरुपयों कर दे हुए कई ऐसे कारे कर रहा था जो संसकतिय और मर्यादा के भी खिलाफ हैं तो उसको लेके मैं खुद जैसे मैं अपना ही बता दूँ कि मुझे तक उसने एक फ्रॉट केस में फसा के मुझे जेल करा दी पर ये था कि वहां की अथरॉटी से मेरे अच्छे रेलेशन्स थे तो उन्होंने मेरा साथ दे के मुझे जेल से निकाला माने वहां की सरकार मु आदमी वहां में जेल में डाल गा है तो उसने जो है ऐसा करा के हमको और फिर उसके बाद मानि संतोज गंगवार जी मेरे पुराने संपर्क में हैं मैंने उनसे रिक्वेस्ट की प्रातना की कि सर ऐसे ऐसे हो रहा है तो उन्होंने इमिरेट का कि तुम अभी कभी हिंदोस्त और यहां आने के बाद संतोज जी ने केंद्री मंत्री रहते हुए एक पिता की तरह मेरा साथ दिया पिता की तरह मुझे अपने साथ दिल्ली ले जाना कई बार दिल्ली से ले के आना मंत्रियों के पास पहुंचाना और विदेश राज्य मंत्री और विदेश मंत्री से रा अभी तीन दिन पहले संतोज जी के निवास पे भी वहाँ पे धन्यवाद की एक भोच कारेक्रम आयुजित की अदर सम्मान में उसमें विदेश राज्यमंत्री वी मुरली धरहन जी और परल्लेमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर अरजुना मेगवाल जी और इंदौर के सांसर शं में विदेश में किसी कॉंसलेट को हटाया गया है तो उसके लिए मैं समझता हूँ हम अगर विदेश मंत्राले के आभारी हैं विदेश मंत्री विदेश राज्यमंत्री के आभारी हैं पर उसे ही बराबर में हम श्री संतोज गंवार जी के भी आभारी हैं उनकी मदद के ब इने की चिंदा करते दे वह वहां पर तो ये इसके लिए मैं मानूंगा कि मैं तो यही कहूंगा मेरी नजर में वह मंत्री के रूप में भी संत है जितना मैंने उसे देखा उस शक्सियत को अगर उनकी मांग नहीं मानी गई तो आगे आंदोलन करने को मजबूर होंगे। हम लोग लगातार 42 दिन से बरेली कालेज में एक आंदोलन चला रहे हैं और जिसकी दो मांगे हैं पहली मांगे बरेली कालेज बरेली को बिश्विद्याले बनाया जाए और दूसरी मांगे अस्थाई कर्मचारियों को बिनिमती करण किया जाए जो बिगत 15-20 वरसों से कार बरेली कालेज बरेली 183 वर्ष पुराना है और नेक्स ए ग्रेड प्राप्त है इसके आधार पे बहुत एहतिहासी कालेज है इसको बिश्विद्याले बढ़ना चाहिए और हम लोग लगातार आंदोले थे हमने तमाम पत्र केंद्रिये मंत्री को भी पत्र दिया है केंद्र सरकार को भी पत्र बेजे हैं राज्य सरकार को भी बेजे हैं और आज के ग्यापन में हमने ये लिखा है अगर हमारी मांग पे जल्द सुनवाई नहीं होती है दोनों मांगों को नहीं सुना जाता है तो 25 फरवारी को बरेली कालेज को हम पोड़ रूप से बंद करा देंगे जिसकी समस्त जिम्मेदारी उत्तर परदेश सरकार की होगी और एक दिन के लिए बंद करके हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि यदे हमारी मांगों को सुनवाई नहीं की गई तो हम आने वाले मुख्य परिक्षाओं में कोई भी सहयोग नहीं करेंगे जिसकी समस्त समय से हम लोग मांग कर रहे हैं अगर इन मांगों को जल्द नहीं सुना गया तो हम अपने आंदोलन को और तेज करेंगे। एक प्रेसवारता का आयोजन हुआ जिसमें प्रदेश उपाद्यक्ष ने बताया कि आज हमारी पार्टी में कई लोग जुड़े हैं जिनको हमने कुछ जिम्मिदारी दी हैं प्रेसवारता के दौरान प्रदेश उपाद्यक्ष ने बताया कि हम पिछले काफी समय से बरेली में एमसो हॉस्पिटल की मांग करते आ रहे हैं आज मैं रिपब्लिकन पार्डी ऑफ इंडिया अठावले प्रदेश उपाद्यक्ष और प्रदेश प्रभारी नदीम अप्बाल आज सबसे पहले यह जो प्रेजवारता आज तो हमारी पार्डी का संगटन विस्तार हुआ है कम से कम आठ दस लोग प्रेम सिंग चौदरी एडवुकेट मंडल अध्यक्ष के रूप में अशोग कुमार सैनी जी जो है मंडल प्रभारी रिशप सैनी जो है मंडल अध्यक्ष बरेली युवावे और आज ये खास तोड़ से प्रेस कांफरेंस इसलिए रखी गई है कि हमारी अठावले जी ने लोकसाबा के अंदर बिल लाने की मांग की है केंद्रिये और राज सरकारों से कि जो भूमी हीन किसी भी जाती धर्म के हो है जब मोदी जी 140-135 करोड लोगों की बात करते हैं तो किसी भी धर्म जाती का हो जो भूमी हीन वाकी में व्यक्ति है और जिसके करने भूमी नहीं है किसान को उसे पांच एकर जमीन गाउं दे आतों में ती जमीन फिरी पड़े भी है उसे पांच एकर जमीन फिरी में दी जाए नंबर एक दूसरी बात यह है कि एम्स की या दिल्ली में रहा है अगर यहां से कोई मरीज रैफर करा जाता है पहली बात तो गरीब आदिली के कने इतना पैसा नहीं होता है दूसरी जिया है कि वो धाई 300 किलो मीटर एम्स को पकड़ने के लिए पहले ही भगवान को प्यारा हो जाता है मरीज उसे रात फौरी नहीं मि है इसी लिए यह गली मौले शहरों में जो अमबेटकर साब को सिमित कर रखा है इसी लिए हमारा कहना या तो अमबेटकर नाम से बड़ा पार्क बना जाए या गांदी हुगान के सामने जो है अंबेबाबा साथ भीमरव अंबेटकर के नाम से बड़ा गेड़ बना दिया नहीं गेट बन पाता है वहाँ ट्राफिक समझती आएगी तो अंदर गांदी उगान के अंदर हमें जगा कहीं हम बेटकर प्रतिमा के लिए हम कल उमेश गौतम साफ से भी एक प्रति निद्री मंडल मिलेगा संतोज गंगार से भी मिलेगा और जो है मुखमंतरी से भी मिलने क के लिए हम स्वेम जाएंगे समय मैं मैसिज डालावा है समय का लिए पड़तों हमें मिल सकता अंबेटकर गांदी उगान के अंदर कहीं पे गांदी जी के साथ में भारत रत्म भीम राव अंबेटकर जी की प्रतिमा इस्थापित करने के लिए हमें जगा दी जाए और प्रतिमा लगाएंगे जय हिंद जय भारत जाए यह अब आपने कहा कि क्या करते हैं रेम्स की स्थापना होनी चाहिए जी आप मौझूदा सरकार में इस तो आप इतने साल हो गए लगवाग आट साल होने जा रहा हैं सरकार में को पात साल एक बार बन चुके तीन साल और ब मांग है और हमारी जो है दर्जा राजमंत्री अश्वनी कुमार 24 से मुलकात होती और उन्होंने हां भी करी और के कया के इंदिया हश्वर्दम से हमारा इस लगता है एम्स की मांग बहुत जल्दी हमारी पूरी हो जाएगी हम देखते हैं अगर नहीं हुई तो क्या करेंग लड़ेंगे हमें कुछ सीटों की हमने 25 सीटों की मांग करीती गडवन में जो हमारी बाच्ची चल लगी है और रिपबलिकान पाइडी आफ इंडिया को कुछ सीट है मानविय मुख मंत्री योगी आधीद नाज जी ने कुछ अधिवक्ताओं ने खिचली भोज करके मासारदे को किया प्रणाम बसंत पंचमी से पूर्व अधिवक्ताओं ने एक खिचली भोज का आयोजन किया जिसमें सभी अधिवक्ताओं ने एक साथ बैट कर खिचली भोज किया इसमें पूर्व मासारदे की प्रतिमा पर माल्या प्रणाम किया इस मौके पर अधिवक्ताओं ने अपने विचार प्रकट करते हुए कहा। पर अधिवक्ताओं ने विचार प्रकट करते हुए इसलिए सभी लोग इसमें आमंत्रित किये गए यही एक हमारा इसका उत्रेस है कि यह प्रोग्राम हमारा पिछले साल हुआ था उस समय तो बहुत छोटा सा कारकब हुआ था लेकिन अब हमने इसे बहुत बड़े इस्तर प जो की ज्यान की देवी हैं और हम अधिवक्ताओं को सबसे पूझे माशार्दे हैं माशरसुती हैं तो माशरसुती की पूझा करके आज हम सभी लोगों ने यहां पर वीली तहरी का ये खिचडी भोज कारिकर्म रखा था अधिवक्ताओं की आराध्य देवी होने के कारण ह हम सभी लोग आज मिल जुलकर इस तेवहार को इस पर्व को मना रहे हैं और प्रेम पूर्वक यहां पर खिचडी हम सभी अधिवक्ताओं ने और हमारे जो बादकारी भी हमारे मद्द में आते हैं उन बादकारियों के मद्दे बैठके हम सभी लोगों ने खिचडी से हुआ है